तो हलो फ्रेंज आज किस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ डिश टीवी का एक जिंग बॉक्स के बारे में अगर उस बॉक्स में आपको कोई नो सिगनल का प्राबलम हो जाता है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जिंग का एक बॉक्स है जो कि डिश टीवी के तरब से आता है और इसमें नो सिगनल का प्राबलम है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं उपर में सिगनल नोट फॉन्ड दिखा रहा है तो यहाँ पर आपको बुलू वटन प्रेस करने को कहा जा रहा है जो कि नीचे में आप देख सकते हैं एस्टीवी इन्फो सिट्स लिखा हुआ है तो उस पर आपको बुलू वटन दबाना उसके बाद यहाँ पर आपको यहलो वटन दबाने को कहा जा रहा है तो यहाँ पर हम yellow button दबाएंगे और देखेंगे कि यहाँ पर signal आ रहा है कि नहीं तो दोस्तों जैसे ही yellow button आप दबाएंगे तो यहाँ पर यह signal खोजना शुरू करते गया यानि कि search कर रहा जितना भी transponder है उस पर आपका यह signal आ रहा है कि नहीं तो यहां पर देखिए बढ़ते जा रहा है लेकिन जितना भी box है red color का वो red का red ही रह रहा है इसमें तो यानि कि इसमें कोई भी signal नहीं आ रहा है क्योंकि दोस्तो अगर इसमें signal आता तो यहां पर आपका ये red से green हो जाता यानि हरा हो जाता दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि ुसमें जो केवल है वो एकाटा हो कटा ही नहीं क्योंकि अगर आपका केवल खुटा हुआ रहे गा तभी शिगनल आ या फिर आपका लिश्हटनेक्ट हो जाएंगा आपके सेटब box से तब भी no signal इस परकार से आएगा और इसमें यह signal जब search करेगा तो इसमें signal आएगा नहीं दो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहां पर signal नहीं आ रहा है दोस्तों तो इसे signal लाने के लिए बैसे तो दोस्तों इसमें से मैं केवल निकाल दिया हूँ यानी कि जो डिस एंटीना से बायर रहता है उससे मैं निकाल दिया हूँ क्यों कि वीडियो बनाने के लिए यह जरूरी था दोस्तों, तो यहाँ पर जब आप इस परकार का प्रोसेस करते हैं, तो आपको पता चल जाता है कि यहाँ पर सिगनल आ रहा है कि नहीं, तो अगर आपका डिस अंटीना हिला हुआ है, तो इस सिचुएशन में आप अपने डिस अंटीना को हिला है, या फिर आ यहाँ पर केबल को connect करूँगा आप देख पा रहे होंगे कि जो भी box है जो red color का है वो हरा होते हुए जा रहा है दोस्तों क्योंकि जब search कर रहा है यहाँ पर signal आ गया तो यह इस परकार से आपका green जो box है वो green होता चला जाएगा तो आपके भी अगर आपके पास भी जिंग का box है डिस टीवी का जिंग box है तो दोस्तों आप भी इस परकार से उसमें signal चेक कर सकते हैं अगर आपका बायर पूरे तरह से connect है तो आपका डिस अंटीना हिला हुआ है दोस्तों तो यहाँ पर डिस अंटीना हिलाने का एक प्रॉ continue होता रहेगा दोस्तों जब तक इसको signal मिलता रहेगा या फिर नहीं मिलेगा तब यह ऐसा करता रहेगा continue तो आप ऐसा करके भी अपने डिस अंटीना को हिलाकर signal ला सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कि यह कुछ चैनल है जो कि चला आया है इसमें आप दो साल तक फ्री देख सकते हैं दोस्तों आपको यह पंदरा सो रुपए का यह बॉक्स मिल जाता है और यह से आप दो साल तक फ्री देख सकते हैं तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं अगर इस वीडियो में आपको कुछ प्रॉब्लम समझ में आई य फिलहाल मैं आगे आने वाले वीडियो में इसका जो सिग्नल लाने का प्रॉपबर तरीका है बो मैं बताऊंगा कि आप इसमें क्या सेटप करके आप अपने डिस अन्टेना को हिलाएंगे ताकि आपको पताचल सके सिग्नल आ रहा है कि नहीं तो दोस्तों आज की इस वीड अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं